इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि आप oppo mobile phone में super power saving mode कैसे ऑन कर सकते हैं और इस मोड को ऑन करने से क्या फ़ायदे होते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप देखते होंगे कि जब आपका मोबाइल का बैटरी परसेंटेज 20 परसेंट हो जाता है या फिर दोस्तों 10 परसेंट हो जाता है तो फिर आपको एक नोटिफिकेशन मिलता है और उसमें आपको बताया जाता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में super power saving mode on कर लीजिए। तो दोस्तों super power saving mode को ऑन करने से क्या होता है कि आपका बैटरी जो है काफ़ी लंबे समय तक चल सकता है कम चार्जिंग में भी। अब देखिए कैसे कर सकते हैं, मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको जाना है अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में और उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है। नीचे आने पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा बैटरी का, तो आप यहाँ पर क्लिक करिए और उसके बाद दोस्तों इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा super power saving mode का। और दोस्तों नीचे यहाँ पर आपको बताया जाएगा एस्टिमेट रिमेनिंग। तो दोस्तों एस्टिमेट रिमेनिंग में आपको यहाँ पर वो टाइम बताया जाता है जितने टाइम तक आपका मोबाइल चल सकता है, जितने परसेंट तक आपका मोबाइल चार्ज है। जैसे आप देख सकते हैं अभी मेरा मोबाइल जो है पैंतीस परसेंट चार्ज है। तो दोस्तों अभी से अगर हम super power saving mode को ऑन कर देंगे तो दोस्तों हमारा मोबाइल का बैटरी लगभग जो है सोलह घंटे और पचपन मिनट तक चल सकता है। तो अब दोस्तों देखिए super power saving mode को ऑन करने के लिए आपको यहाँ इस सेटिंग पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ टर्न ऑन पर क्लिक कर देना है। आपके फोन में super power saving mode on हो जाएगा। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब आप super power saving mode on कर देंगे तब दोस्तों आप जो है अपने मोबाइल के ज़्यादा ऐप्स का यूज नहीं कर पाएंगे, सिर्फ और सिर्फ छः ऐप्स का ही यूज कर पाएंगे। और आप चाहे तो यहाँ ऐड पर क्लिक करके आप किसी भी ऐप को ऐड कर सकते हैं जिसको आप यूज करते हैं। तो छः ऐप्स को आप होम स्क्रीन पर यूज कर सकते हैं। और दोस्तों जब आप नोटिफिकेशन पैनल को नीचे की ओर खींचेंगे तो, तो दोस्तों आपके सामने केवल ये जो पांच ऑप्शन ऊपर के होते हैं वही दोस्तों आपके सामने यूज करने का ऑप्शन आएगा और ज़्यादा ऑप्शन यूज करने का ऑप्शन आपके सामने नहीं आएगा। तो इस तरीके से आप super power saving mode को ऑन कर सकते हैं और इस तरीके से आप इसे यूज कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको बंद करना है तो बंद करने के लिए देखिए ऊपर आपको यहाँ एरो का आइकन मिल जाएगा, आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा और उसके बाद आपको यहाँ exit super power saving mode पर क्लिक कर दीजिएगा। तो उसके बाद आपके मोबाइल फोन में super power saving mode off हो जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है अपने oppo mobile फोन में super power saving mode को ऑन कर सकते हैं। अगर यहाँ पर वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।